हेलो आप सब लोगों का स्वागत है यार आज हम लोग बात करेंगे जेम्स टीजर का यार मैं वो बंदा हूँ जिसने जेम्स के मोशन पोस्टर को रिवीव किया था एक साल पहले देखो या थमने ले उसने मैं बहुत ही बड़ा सीपी था मुझे सब था जब मैं वो वीडिय अच्छ कुमार सर के लिए तो भाई मैं एकी चीज़ बहूँगा कि मैं यह इसलिए नहीं बो रहा हूँ कि वह अभी इस दुनिया में नहीं है मैं वह इसलिए बहुर रहा हूँ कि मैं उनसे कभी परसनल मिला नहीं लेकिन जितना उनके बार में जाना है इन दो-तीन सालों इतना वह एक्टिंग के तुरू लोगों के दिल में बसे ना उससे कई जाधा उनकी अच्छा है उनकी चैरिटी के वज़े से उनका नेक दिल के वज़े से एक एक्टर नहीं बलके अच्छे इनसान थे और इसी वज़े से ऑडियंस उनको इतना जाधा प्यार करती है और अ ऐसा एक्टर है जो दुबारा वापस तो नहीं आ सकता है लेकिन वो अपने मूवीज के सरी हमारे दिल में हमेचा जिन्दा रहेंगे और जेम्स टीजर देखकर मैं एक लिए बलूँगा के कमाल है यह मैं जूटी तारीफ नहीं कर रहा और तारीफ करने की जरूरत भी नही है मुझे टीजर अच्छा लगा और मैंने जब उसका पहला मोशन पूश्टर देखा था तभी मुझे काफी इंप्रेस किया था और पता नहीं मुझे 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 कैसी होगी क्योंकि लाश यूवर रतना मुझे अच्छे लगी थे वर अप दी बैस्ट मूवी ऑफ 2021 थी यूवर रतना और आपको यकिन ने तो उसके कलेक्शन देखो आपको खुद ही पता चल जाएगा और जेम्स के टीजर के बाद को टीजर काफी प्रमिसिंग लग रहा है और जिस तरह की से हुए पावश और पूनीत राज कुमार सर को देखने को मिला जो उनके एंट्री थ कहना है वह आप लोग कह सकतो तो बस इस वोड़ों में इतने आई होप जेम्स फालू मुवी इंक लिए मिलते हैं इस वोड़ों में दिले बाद